नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं और साथ में खुश होकर अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में आप सभी प्यारे बच्चों का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम हल करने वाले हैं हमारी हिंदी की कार्यपत्रिका क्रम संख्या पिचासी ए। आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो कि आपको मिली है चार अक्टूबर 2021 को, और ये कक्षा आपकी पांचवी है। जो भी आपका सेक्शन है आपको यहाँ पर लिखना है। पाठ्य पुस्तक आपकी रिमझिम है, आप अच्छे से जानते हैं, और पाठ हमारा एक दिन की बादशाहत है, जो कि हम अच्छे से पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं, और पिछले सप्ताह भी आपको इसी पाठ से संबंधित अनेक कार्यपत्रिकाएं मिली थी। विद्यार्थी का नाम, यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है। शिक्षक या शिक्षिका का नाम, यहाँ पर आपको अपने हिंदी के अध्यापक या हिंदी की अध्यापिका का नाम लिखना है। आइए बिना देरी किए हुए हल करते हैं आज की कार्यपत्रिका के प्रश्नों को। बच्चों, आपने पाठ एक दिन की बादशाहत पढ़ा और जाना कि आरिफ और सलीम ने अपनी परेशानियों को दूर करने के लिए एक अनोखी तरकीब निकाली। क्या आप भी ऐसा कुछ करते हैं? आइए हम भी कुछ रोचक बातचीत करते हुए कार्यपत्रिका को पूरा करते हैं। अब आरिफ और सलीम अपने घर वालों के बार बार रोकने टोकने से परेशान हो जाते हैं और परेशान होकर वो अब्बा को मना लेते हैं कि एक दिन के लिए हमें इस घर का बादशाह बना दिया जाए, यानी कि सारे घर के बड़े लोगों के काम हम करेंगे और बड़े बन जाएंगे बच्चे। आपको आरिफ और सलीम की ये तरकीब कैसी लगी? क्या आप भी अपने परिवार के सदस्यों के अधिकार लेना चाहते हैं? ऐसा ही कुछ सवाल यहाँ पर आपसे पूछा गया है। सबसे पहला प्रश्न है, बच्चों सोचिए और बताइए कि आप अपने घर के किस सदस्य के अधिकार लेना चाहेंगे और क्यों लेना चाहेंगे। जैसे कि आप अपनी मम्मी के अधिकार ले सकते हैं, यानी कि एक दिन के लिए आप मम्मी के सारे काम करेंगे। एक दिन के लिए आप अपने पापा के अधिकार ले सकते हैं, आप वो सारे काम करेंगे जो आपके पापा करते हैं। एक दिन के लिए आप अपने दादा दादी के अधिकार ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सोचना है और सोचने के बाद बताना है कि आप अपने घर में किस सदस्य के अधिकार लेना चाहते हैं और क्यों लेना चाहते हैं। आपको यहाँ पर सोचना है और बताना है कि आप अपने घर के किस सदस्य के अधिकार लेना चाहते हैं और क्यों लेना चाहते हैं। उदाहरण के लिए आप अपने मम्मी के अधिकार ले सकते हैं और किस लिए ले सकते हैं, क्योंकि मम्मी अपनी पसंद का खाना बनाती है, पूरे परिवार का ध्यान रखती है, तो आप भी अपनी पसंद का खाना बना सकते हैं। आप हर व्यक्ति की ज़रूरतों का ध्यान रख सकते हैं। अगर आपको अपनी मम्मी की तरह काम करना पसंद है तो, अगर आपको अपने पापा का काम पसंद है तो पापा की तरह आप कार्य कर सकते हैं। तो सभी बच्चे इस प्रश्न का उत्तर खुद से लिखेंगे, क्योंकि आप क्या बनना चाहते हैं वो आप ही बता सकते हैं। तो ये प्रश्न आप सभी बच्चों के लिए है। आप इसका उत्तर खुद से सोचकर लिखेंगे कि एक दिन के लिए किसके अधिकार आप लेना चाहते हैं और क्यों लेना चाहते हैं। आइए दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। नीचे दिए गए संकेत शब्दों की मदद से पाठ की पंक्तियों को पूरा कीजिए। तो यहाँ पर हमारे पाठ में से कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं और इनको आपको पूरा करना है। कुछ खाली स्थान हमारे पास है और साथ में इन खाली स्थानों में भरने के लिए संकेत शब्दों का प्रयोग आपको करना है। तो ये तो बड़ी आसानी से हम पूरा कर लेंगे।
अम्मी को खाली स्थान में जाते देखकर सब हंस पड़े। तो अम्मी कहाँ जाती है अपने दांत साफ करने के लिए? गुसल खाने में जाती है। गुसल खाना किसे कहते हैं हम? बाथरूम को या स्नान घर को गुसल खाना कहते हैं। पहले खाली स्थान में क्या आएगा? गुसल खाने शब्द आएगा। आपा ने कहर भरी नजरों से उन्हें घूरा, मगर खालिस्तान थी। क्या थी आपा? बेबस थी, क्योंकि एक दिन के लिए सभी को आरिफ और सलीम की बातें माननी थी। दोनों की मुसीबत में जान थी, हर वक्त पाबंदी, हर वक्त तकरार। तो यहाँ पर क्या आएगा आपका? तकरार शब्द आएगा। अम्मी खालिस्तान को खाने के साथ मीठी चीज़ पकाने का हुक्म दे रही थी। तो किसको खाना पकाने का हुक्म दे रही थी? खानसामा यानी रसोइये को। तो यहाँ पर क्या आएगा? खानसामा या रसोइया। इस तरीके से इन सभी पंक्तियों को आप पूरा कर लेंगे। बड़ा ही आसान सा प्रश्न था। आइए आगे बढ़ जाते हैं, प्रश्न संख्या तीन देख लेते हैं और यहाँ आपसे क्या पूछा गया है। नीचे कुछ वाक्य दिए गए हैं और उनके लिए निर्देश। तो यहाँ पर कुछ निर्देश हैं, इंस्ट्रक्शंस हैं आपके लिए। वाक्यों को पढ़कर निर्देश अनुसार उत्तर खाली जगह में लिखिए। तो यहाँ पर एक उदाहरण आपको दिया गया है, जैसे कि गाय घास खा रही है, इसका हमें लिंग बदलना है। तो गाय हमारा क्या है? स्त्रीलिंग है। तो गाय से हमने क्या बना दिया? बैल। बैल क्या है? पुल्लिंग है। बैल घास खा रहा है। तो इस तरीके से हमने इसका उत्तर परिवर्तित करके लिख दिया। तो यहाँ पर आपको कुछ और निर्देश दिए गए हैं, जैसे कि वचन बदलिए। तो इस वाक्य में हमें किसका परिवर्तन करना है? वचन का। यह पुस्तक मेरी है, तो एक पुस्तक की बात हो रही है और एक वचन से क्या बनता है? बहुवचन। तो ये पुस्तकें मेरी हैं। किस तरीके से लिखेंगे? ये यानी कि बहुत सारी, ये पुस्तकें मेरी हैं और ह के ऊपर क्या लगेगा? बिंदु, क्योंकि बहुवचन है। मजदूर काम कर रहे हैं और इसका हमें परिवर्तन किस हिसाब से करना है? भविष्यत काल में। तो मजदूर काम कर रहे हैं, अभी काम कर रहे हैं, वर्तमान काल है और भविष्यत में यानी कि करेंगे, मजदूर काम करेंगे। तो यहाँ पर कैसे परिवर्तन करके लिखेंगे? मजदूर काम करेंगे। डिब्बे में कुछ रखा है, संज्ञा के स्थान पर सर्वनाम लगाइए। तो डिब्बा यहाँ पर क्या है? हमारा संज्ञा शब्द है और डिब्बे के स्थान पर हमें क्या लगाना है? सर्वनाम शब्द का प्रयोग करना है, क्योंकि संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का हम प्रयोग करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? सर्वनाम कहते हैं। तो डिब्बे में कुछ रखा है, इसके स्थान पर क्या लिखेंगे हम? इसमें कुछ रखा है। डिब्बे के स्थान पर क्या लिखेंगे? इसमें कुछ रखा है। इस तरीके से इन सभी प्रश्नों को आप पूरा कर लेंगे। और आप अच्छे से जानते हैं, हर सप्ताह आपको एक इस तरह की गतिविधि दी जाती है जिसमें एक चित्र दिया जाता है और ये चित्र आपको इंग्लिश की वर्कशीट में भी देखने को मिलता है। इस चित्र को ध्यान से देखकर यहाँ पर आपको अनुमान लगाना है कि किस तरह की बातचीत इनके बीच में हो रही है। तो यहाँ पर एक चित्र आप देख पा रहे हैं, एक मोर है और ये मोर मुझे लगता है हमला कर रहा है इस व्यक्ति के ऊपर और यहाँ पर एक बच्ची है या औरत है जो दौड़ कर आ रही है और इन दोनों के बीच में कैसी बातचीत होती है ये आपने अनुमान लगाना है, कल्पना करनी है और इनके संवाद को यानी बातचीत को लिखना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपकी गतिविधि के बारे में बताया गया है। प्यारे बच्चों, साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए, आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रहे लड़की और आदमी क्या बातें कर रहे होंगे? अनुमान लगाकर उनके संवाद यानी बातचीत को जोर जोर से बोलिए और अपनी कॉपी में लिखिए। तो इस गतिविधि को भी आप पूरा कर लेंगे और साथ में आपके माता-पिता के लिए भी सुझाव दिए गए हैं। बच्चे के साथ एक गतिविधि की जा सकती है जिसमें वह परिवार के किसी सदस्य के साथ अपनी भूमिका बदलकर उसके जैसा व्यवहार और काम करेगा। जैसे कि अभी-अभी हमने देखा प्रश्न संख्या एक में कि किसके अधिकार आप लेना चाहते हैं। अगर आप मम्मी के अधिकार लेंगे तो सुबह से शाम तक मम्मी की तरह कार्य करेंगे। तो यहाँ पर आप मम्मी की एक्टिंग कर सकते हैं, पापा की एक्टिंग कर सकते हैं, भैया दीदी की तरह एक्टिंग कर सकते हैं, जिसमें वह परिवार के किसी सदस्य के साथ अपनी भूमिका बदलकर उसके जैसा व्यवहार और काम करेगा। बच्चा अपने अनुभव को सबके साथ साझा कर सकता है। तो इस तरह की गतिविधि को आप घर पर कर सकते हैं। आप मम्मी की तरह व्यवहार कर सकते हैं, पापा की तरह, दादा दादी की तरह, या आपके परिवार में कोई भी सदस्य है जो आपको पसंद है तो उसकी तरह आप एक्टिंग कर सकते हैं, अभिनय कर सकते हैं। तो एक छोटी सी गतिविधि थी जिसको आप घर पर पूरा कर सकते हैं। तो बच्चों, आपको कार्यपत्रिका मज़ेदार लगी न? अब बताइए कि आज आपने क्या नया सीखा। तो आज हमने एक दिन की बादशाहत पाठ से कुछ प्रश्नों को हल किया और इसका अभ्यास किया। कोविड नाइन्टीन के दौरान अपेक्षित व्यवहार, अपने हाथों को साबुन और पानी से नियमित रूप से धोना है, खुद भी सुरक्षित रहना है और सभी को सुरक्षित रखना है। आज की इस कार्यपत्रिका में कुल इतने ही प्रश्न थे। सभी को आप सुंदर और साफ लिखाई में अपनी हिंदी की कॉपी में पूरा करेंगे और मेरे साथ साझा करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई कार्यपत्रिका के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, खुश होकर पढ़ते रहिए। meribhashahindibhasha परिवार के साथ जुड़ने के लिए आप सभी प्यारे बच्चों का धन्यवाद। बहुत बहुत धन्यवाद।